अगर उन्होंने इस वक्त कंगना के साथ काम किया होता तो हर रोज नेपोटिजम के बारे में सुनना पड़ता चिराग ने कहा कि कंगना जिस तरह से नेपोटिजम का मुद्दा उठाती हैं वे हर रोज उनकी क्लास लगाती चिराग ने कहा कि नेपोटिजम से आपको प्लैटफॉर्म मिल सकता है लेकिन सफलता मिलेगी की नहीं इसकी कोई गैरिंटी नहीं है चिराग पासवान ने कंगना रनौत के साथ फिल्म मिले ना मिले हम में काम किया था उन्होंने ब्रूट इंडिया के साथ बाचीत में कहा थैंग गॉड ये फिल्म मैंने उस वक्त की आज कर रहा होता तो कंगना जिस तरीके से नेपोटिजम का इश्यू हाइलाइट करती है मेरी तो रोज क्लास लगती चिराग ने ये मजाखिया अंदास में ये बात कही नेपोटिजम पर बोलते हुए चिराग ने आगे कहा इससे कोई फरक नहीं परता कि आप सूपरस्टार के बेटे हो या प्राइम मिनिस्टर के अगर आपको लोग पसंद नहीं करते तो इसका कोई मतलब नहीं है एक बड़ी परसनालिटी का बेटा होना या बेटी होना आपका सौप भाग्य हो सकता है लेकिन काबिलियत नहीं चिराग से पूछा गया कि उन्होंने फिल्म इंडस्ट्री क्यों छोड़ दी जवाब में चिराग ने कहा मैंने नहीं छोड़ी बॉलिव के लिए बना ही नहीं था लोग आपको चड़ा देते हैं कि अच्छा दिखते हो अच्छा बोलते हो तुम्हें बिल्कुल फिल्म इंडस्ट्री में ट्राइ करना चाहिए चिराग यहां कहना चाहते थे कि उनका रुझान कभी फिल्म इंडस्ट्री के तरफ नहीं था आसप इंडस्ट्री में नहीं मिली वो सफलता उन्हें राजनीती के मैदान में मिल गई। वे लगतार दो बार से बिहार की जमुई लोकसभा सीट से सांसद हैं। उनके पिता राम विलास पासवान बिहार के कद्दावर नेता थे। वे कई बार केंद्रिय मंत्री भी रहे। 2020 में उनका निधन हो गया।